हम पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न दिया हुआ है बत्तीस की घात दो एक्स माइनस पाँच बराबर चार गुणा में आठ की घात एक्स माइनस पाँच और हमें x का मान ज्ञात करना है। देखो, कभी भी ऐसा कोई प्रश्न आता है जिसमें घातें दी हों तो हम क्या करते हैं, इनको सबको एक ही घात में बना लेते हैं। सबको एक ही घात में प्रदर्शित करने से फ़ायदा ये होगा हमें कि इनको आपस में तुलना कर सकते हैं। बत्तीस, पहले बत्तीस के अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं। दो से भाग किया तो सोलह आएगा, फिर दो से किया तो आठ, दो से किया चार और फिर दो से भाग किया दो आएगा। इस तरह दो पाँच बार आया है तो बत्तीस को लिख सकते हैं हम दो की घात पाँच और उस पूरे की घात दी हुई है हमें दो एक्स माइनस पाँच बराबर चार है, चार को दो की घात दो लिख सकते हैं हम और आठ, देखो आठ को क्या लिख सकते हैं हम, आठ को लिख सकते हैं दो दो दो, दो की घात तीन, तो दो की घात तीन और उस पूरे की घात x minus पाँच। अब इस तरह हमने सबको दो की घात में बदल लिया है। इसको सरल करते हैं तो ये हो जाएगा, अगर किसी भी नंबर पे मान लो ए कोई नंबर है, उसकी घात दो है और उसके ऊपर भी घात लगी है, मान लो चार है, तो इनको आपस में गुणा करते हैं, ए की घात आठ लिख सकते हैं हम। ये दो इस चार से गुणा हो जाएगा। तो ऐसे ही यहाँ पे देखो ये पाँच इस दो एक्स माइनस पाँच से गुणा हो जाएगा, तो इनको गुणा करने पे आएगा पाँच दूनी दस, दस एक्स माइनस पाँच पे पच्चीस, पच्चीस आ जाएगा बराबर, दाहिनी तरफ आ जाएगा ये दो की घात दो ऐसी रहेगा गुणा दो की घात तीन को, ये देखो तीन और x minus पाँच को गुणा कर देंगे तो ये आएगा दो की घात तीन एक्स माइनस दो की घात पंद्रह। अब एक कदम इसे और सरल करते हैं हम, ये आ गया दो की घात दस एक्स माइनस पच्चीस बराबर दो की घात दो यहाँ पे है और तीन एक्स माइनस पंद्रह यहाँ पे है। जब कभी आधार समान होते हैं, मतलब ए की घात x है गुणा में ए की घात y है, तो ए की घात x प्लस वाई लिख सकते हैं। तो देखो यहाँ पे आधार समान है, यहाँ दो है और यहाँ दो है। जब आधार समान है तो उनकी घातें जुड़ जाएंगी, तो दो की घात दो प्लस तीन एक्स माइनस पंद्रह हो जाएगा। अब देखो दोनों तरफ हमारे पास आधार समान है, जब आधार समान होते हैं तो उनकी घातें भी समान होती हैं बराबर समीकरण में, तो इसलिए दस एक्स माइनस पच्चीस बराबर दो प्लस पंद्रह, दो माइनस पंद्रह होगा माइनस तेरह, तो तीन एक्स माइनस तेरह आ जाएगा। अब इसको आसानी से हम सरल कर सकते हैं।
इस तीन एक्स को यहाँ ले आएंगे बाईं तरफ, तो ये दस एक्स में से तीन एक्स घट के सात एक्स रह जाएगा। ये माइनस का तेरह है और ये पच्चीस इस तरफ आ जाएगा तो प्लस का पच्चीस हो जाएगा। देखो सात एक्स बराबर पच्चीस में तेरह घटाया तो बारह आएगा और इस तरह से x बराबर बारह बटे सात, तो ये हमारा उत्तर आ गया है। ऐसे और भी प्रश्न अभी इस अभ्यास में करेंगे हम। हर जगह हम एक ही काम करेंगे, सबको एक समान घात में लाएंगे, समान आधार पे लाएंगे, ताकि उनकी घातों को जोड़ या घटा सकें हम।